तो बच्चों आज हम बात करेंगे जो आपने पेपर दिया था साइंस का, काफ़ी बच्चों का डाउट था, ठीक है, कि आंसर की में कुछ मिस्टेक है, तो काफ़ी बच्चे कमेंट किए थे, तो मैं उसी विषय में डिस्कस करूंगा। और सबसे मेन चीज़ आपको सबसे पहली बात यह ध्यान में रखना है कि ये जो क्वेश्चन पेपर आया था जे एस के टू, ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर डिफ़िकल्ट बनाया गया था, और दूसरा जो था ये वाला, ठीक है, जे एस के वन, ये इजी था, ठीक है। अब इसमें क्या है, तो सबसे मेन चीज़ ये जे एस के टू, इसमें जो आंसर की प्रोवाइड की गई है, ठीक है ना, इसमें काफ़ी बच्चों का डाउट है क्वेश्चन नंबर 31 32 में, ठीक है ना, ये ये रॉन्ग है, ठीक है, 31 एंड 32, ठीक है। तो सबसे मेन चीज़ ये है कि ये आंसर की जब स्कूल को प्रोवाइड की जाती है तो उसी के थ्रू आपकी कॉपी चेक होती है, ठीक है। मैं जो भी अपडेट देता हूँ स्कूल में जब आंसर किया जाती है तभी अपलोड करता हूँ, ठीक है। और दूसरी बात, कुछ बच्चे बेकार में कमेंट करते हैं उल्टे सीधे कि मतलब आंसर ऐसा नहीं वैसा है, ये है वो है, तो उल्टी सीधी कमेंट का कोई मतलब नहीं होता। अभी तो मैं आपको ये प्रोवाइड कर रहा हूँ ये आंसर की, इससे आपको ये पता चलता है कि हाँ इसमें ये मार्किंग की जा रही है, ये आंसर है, यही चेक किया जा रहा है। और जब आपको पता ही नहीं चलेगा तो एग्जामिनर जो भी होगा अपने अकॉर्डिंग चेक कर लेगा, ठीक है ना, और मार्क्स आपके सबमिट हो जाएंगे, आपको पता तक नहीं चलेगा। तो ये तो आपकी जानकारी के लिए मैं इसको अपलोड कर देता हूँ ताकि आपको भी पता रहे कि हाँ यही ऑप्शन मानकर cbse जो आंसर की भेजी है कॉपी चेक हो रही है। तो फालतू में उल्टी सीधी कमेंट करने कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि जो भी चीज़ें मैं देता हूँ आपको क्लियर देता हूँ, ठीक है। स्कूल में सारी चीज़ें जब आ जाती हैं तो उसके बाद अपलोड करता हूँ, फालतू में फालतू की चीज़ें नहीं अपलोड करता हूँ। तो अब देखो, तो इस क्वेश्चन की बात करेंगे जो ये आंसर की है जे एस के स्लैश टू, ठीक ना, इसमें क्या है 31 और 32 जो है, ठीक है, इसमें मिस्टेक है, ठीक है ना। और इसी प्रकार जो एस एस टी का पेपर था उसमें उसमें भी मिस्टेक है। तो इसमें जो है काफ़ी टीचर से कंसल्ट किया गया है, इसमें रॉन्ग आंसर प्रिंट किया गया है, ठीक है। तो क्या इसके बोनस मार्क्स आपको मिलेंगे? तो हाँ मिलेंगे आपको, ठीक है। अब कैसे मिलेंगे ये भी आप देख लो, पहले आपको मैं सर्कुलर दिखा देता हूँ, ठीक है। ये तो जे एस के वन का है, ठीक है। ये अब आंसर की है। अब एक बार सर्कुलर पहले देखो, देखो ये ये कितनी तारीख का है, <clears throat> देखो ध्यान से, 2 दिसंबर 2021 का है। ये सर्कुलर है, cbse ने प्रोवाइड किया है, कल प्रोवाइड कर दिया था। अब इसमें सबसे मेन चीज़ मैं आपको ये पहले ये पढ़ लो, आपके ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये देखो, इसमें क्या करा है, in case of any mistake in the question paper और some answer is wrong, students may reply the question as per their wish, ठीक है। और इसके बाद में आगे लिखा गया है द एवेल्यूएटर्स में चेक या evaluate the O M R S according to the answer key provided to them. मतलब जो आंसर की प्रोवाइड की गई है स्कूल में उसी के अकॉर्डिंग जो कॉपी चेक करने वाले होंगे आपके टीचर, उसी के अकॉर्डिंग चेक करेंगे। पेपर सॉल्व नहीं करते, बस आपकी ओ एम आर सीट उनके हाथ में होती है और आंसर की उनके हाथ में होती है। यही आंसर की जो मैंने ऊपर भी दिखाया, बस उसी से वो जो भी होता है <clears throat> ए बी सी डी अपने आप मार्क करते चलते हैं, फटाफट कॉपी आपकी उसी दिन चेक हो जाती है, ठीक है ना। तो कल की भी कॉपी आपकी चेक हो गई होगी, ठीक है, उसी दिन चेक हो जाती है। अब आगे देखो, <clears throat> आगे ये इतना पढ़ लो, ठीक है। इसमें ये बताया गया है कि अगर किसी प्रकार का डाउट है तो जो स्टूडेंट हैं, ठीक है ना, अगर वो अपने टीचर से बात करेंगे तो स्कूल में ये सब करेक्शन हो सकता है। अब कैसे होगा देखो, जैसे आपने आज पेपर दिया तो पेपर देने के जस्ट बाद आपकी कॉपी उसी दिन चेक हो जाती है, उसके बाद में उसकी जो मार्किंग होती है स्कूल को सेंड कर दी जाती है। फिर ऑल सब्जेक्ट जब आपके पेपर हो जाएंगे तो इंटरनल भी फर्स्ट टर्म का स्कूल की तरफ से प्रोवाइड होगा टेन मार्क्स फर्स्ट टर्म का, ठीक है ना, दस नंबर उसमें से भी प्रोवाइड होंगे। तो टीचर को अगर पता है इसमें ये मिस्टेक है उसमें वो मिस्टेक है, तो इसमें यही बताया गया है, ये पूरा पढ़ लो, समझ में आपके आ जाएगा कि आंसर की में कोई मिस्टेक है तो टीचर उसको क्लियर कर देंगे, ठीक है ना। जो आपके नंबर होंगे उसको अलग से दे दिया जाएगा। फिर आपकी जो मार्किंग स्कीम बनेगी, ठीक है ना, रिजल्ट टाइप में वो बनाकर फिर वो cbse को प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो आप स्कूल टीचर से बात करोगे, वो प्रिंसिपल को बोलेंगे तो सारा करेक्शन कर देंगे। करने के बाद में लास्ट में एक साथ आपके फर्स्ट टर्म का जो पेपर होगा ऑल सब्जेक्ट का, सबकी मार्किंग स्कीम कहाँ भेजी जाएगी, cbse को, फिर वो आगे का प्रोसेस जारी करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। बस जो भी मिस्टेक हो रही है आप अपने टीचर से बोलो, टीचर प्रिंसिपल से बोलें, ठीक है। फिलहाल जो टीचर हैं चेक करने वाले वो मार्किंग स्कीम सामने रखते हैं और ओ एम आर सीट सामने रखते हैं आपकी, बस उसी से मैच करते चले जाते हैं, वो क्वेश्चन पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये पूरी क्लियर इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, आपको किसी प्रकार की टेंशन नहीं लेना है। तो जो भी मार्किंग स्कीम में और आंसर की में मिस्टेक हो रही है, उसको कोई बच्चा उस क्वेश्चन को अटेंड किया हो ना किया हो, या फिर कोई सा भी ऑप्शन लगाया हो, उसके एक नंबर फिक्स है, उसको अलग से सबको दे दिया जाएगा, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान में रखना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो और इसी प्रकार की होनेस्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.